नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Constructionzone के एक जानदार और शानदार वीडियो में। हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट की थी कि दूसरी मंजिल बनाते समय हमें किन चीज़ों के तरफ ध्यान रखना चाहिए, तो हाजिर है हम इसी टॉपिक के ऊपर वीडियो लेके। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि जब भी आपको दूसरी मंजिल बनानी होती है तो ऐसे वक्त में आपको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनके तरफ खास करके ध्यान देना चाहिए। इस वीडियो में बताए हुए सभी पॉइंट जो है आपके बहुत ज़्यादा काम में आएंगे जब आप दूसरी मंजिल बनाओगे ऐसे समय में। ये कुछ प्रैक्टिकल और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनको कि आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट आ जाता है जो कि है प्लान। अब जैसे कि आपको पता होगा, अगर आप ऊपरी मंजिल बनाने वाले हो तो उसके लिए आपको रेफरेंस के लिए पुराना वाला प्लान बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में आएगा। इसका फायदा ये होता है कि दीवारों के बीच में कितना डिस्टेंस है, फाउंडेशन किस हिसाब से लिया गया है, ऐसी बहुत सारी इंपॉर्टेंट डेटा जो है आपको इस पुराने प्लान से मिल जाता है। उसके बाद में आता है पॉइंट नंबर दो, जो कि है आपको आपके स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करना है। जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि दो टाइप के घर होते हैं, एक होता है लोड बेरिंग और दूसरा होता है आरसीसी। अगर आपका घर आरसीसी है तो ऐसे वक्त में उसमें थोड़े से मॉडिफिकेशन आप ज़्यादा कर सकते हो, पर जहां तक बात आती है आपका घर अगर लोड बेरिंग है, ऐसे वक्त में आपको दीवारों के ऊपर ही दीवारें लेनी पड़ती है और दूसरी मंजिल बनाते समय थोड़े बहुत लिमिटेशन आ जाते हैं। तो ये चीज़ आपको पहले आइडेंटिफाई कर लेनी है कि आपका घर लोड बेरिंग है या फिर आरसीसी है। फॉर एग्जाम्पल के लिए लोड बेरिंग स्ट्रक्चर में दीवारें जो है वो स्लैब का लोड लेती है, और जैसे कि आपने देखा होगा कॉलम बीम होते हैं तो वहां पर स्लैब का लोड जो है बीम से होता हुआ कॉलम से और उसके बाद में फुटिंग की तरफ चला जाता है। तो ये होता है आरसीसी स्ट्रक्चर। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर तीन की। अगर आपका घर है लोड बेरिंग, ऐसे वक्त में आपको दो से तीन चीजें जरूर ध्यान में रखनी है। पहली चीज तो ये है कि आपकी दीवारें जो है वो दीवारों के ऊपर आनी चाहिए। जो आपकी पैरापेट वॉल होंगी वो तो आपको ऑलरेडी मिल जाती है क्योंकि वो आउटर आउटर का आपका ब्रिक वर्क होता है। अगर आपकी अंदरूनी दीवारें जो है आपके पास प्लान भी नहीं है, ऐसे वक्त में आप नीचे से डिस्टेंस लेकर देख सकते हो कि दीवारों के बीच में कितना डिस्टेंस है, उस हिसाब से जो है आप अपनी दीवारों के ऊपर दीवारें बना सकते हो। इससे स्लैब के ऊपर अतिरिक्त लोड नहीं बढ़ेगा और आपका स्लैब जो है वो बेंड भी नहीं होगा। तो ये चीज़ आपको जरूर ध्यान में रखनी है। उसके बाद में ये चीज़ जरूर ध्यान में रखिए, जब भी आप ऊपरी मंजिल बनाते हैं या फिर जब भी आप घर का काम करवाते हैं, ऐसे वक्त में आप एक्सपर्ट इंजीनियर या फिर आर्किटेक्ट का जरूर मशवरा कर लीजिए। इसका फायदा ये होता है कि साइट के कंडीशन अनुसार वो आपको एक अच्छा सुझाव दे सकते हैं। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। अगर आपका आरसीसी स्ट्रक्चर है तो आपकी जो वॉल्स है वो आपके बीम के ऊपर आनी चाहिए। अगला पॉइंट आ जाता है जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका आरसीसी स्ट्रक्चर है तो जाहिर सी बात है आप जो है पैरापेट वॉल में जो आपके कॉलम बने हुए होते हैं उन्हें तोड़कर लैपिंग देने की कोशिश करते हैं। पर अक्सर ये देखा जाता है कि बहुत साल बाद अगर आप अपना घर बनवाने वाले हो, ऐसे वक्त में जो डमी कॉलम आपने कास्ट किए होते हैं उनको जब आप खोलने के लिए जाते हो, ऐसे वक्त में उसके अंदर जो बार होते हैं वो अक्सर ही सड़ जाते हैं। तो ये अपने इंजीनियर से जरूर कंफर्म कर लीजिए कि वहां पर उस बार को रिबारिंग की आवश्यकता तो नहीं है। अगले पॉइंट की तरफ हम बढ़ेंगे, पर पॉइंट की तरफ बढ़ने से पहले आपको एक चीज की तरफ बढ़ना है, वो है सब्सक्राइब बटन की तरफ। जल्दी से सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि इस वीडियो का लाइक टारगेट है सिर्फ और सिर्फ एक हजार लाइक्स। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। जब आप ऊपरी दीवारें बनाना शुरू करते हैं, खास करके पैरापेट वॉल के ऊपर, तो ऐसे वक्त में आपको ऊपरी प्लास्टर निकालने के बाद ही उसके ऊपर ब्रिक वर्क करना है। कुछ लोग जो है डायरेक्टली प्लास्टर के ऊपर ईंट रख देते हैं और उसके ऊपर ब्रिक वर्क करना स्टार्ट करते हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना है। कम से कम आपको प्लास्टर जो है उसे निकाल लेना है। अगर आपके पैरापेट वॉल की पहली ईंटों की लेयर जो है वो बहुत ही ज़्यादा खराब हो चुकी है, ऐसे वक्त में आप पहली लेयर निकाल सकते हो और थोड़ी सी ज़्यादा कंडीशन खराब है ऐसे वक्त में दो लेयर तक भी निकाल सकते हो। पर याद रखिए, जो कोई भी लेयर होगा जिसके ऊपर आपकी ऊपरी वॉल रेस्ट करेगी वो अच्छे कंडीशन में होना चाहिए।
अगला पॉइंट है वाटरप्रूफिंग के रिलेटेड। अब जैसे कि आपको पता होगा, अगर आप ऊपरी मंजिल बनाने वाले हो तो नीचे के वाटरप्रूफिंग की आपको जरूरत नहीं पड़ती और जहां पर आपका टॉयलेट बाथरूम आएगा वहां पर आपको नए से वाटरप्रूफिंग करना पड़ेगा। और ऊपरी मंजिल बनाते समय आप जो है उस छत के ऊपर टाइल भी लगाने वाले होते हो। ऐसे वक्त में अगर आपके छत पर ब्रिक बैट कोबा या फिर आईपीएस वाटरप्रूफिंग है, खास करके जो ब्रिक बैट कोबा है उसके ऊपर आपका टाइल का माल आता है और उसके ऊपर जो है आपकी टाइल आती है, इन सभी को अगर हम मिला ले तो बहुत ज्यादा वजन जो है आपकी छत के ऊपर बढ़ जाता है और इस नीचे की छत को आपको वाटरप्रूफिंग की आवश्यकता नहीं होती है। जैसे कि मैंने आपसे कहा, आपको सिर्फ टॉयलेट बाथरूम में वाटरप्रूफिंग की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस वजह से आपकी छत के ऊपर लोड ना बढ़े, इसलिए आपको पहले तो आपका वाटरप्रूफिंग निकाल लेना है। और ये चीज जरूर ध्यान में रखिए, जब भी आप वाटरप्रूफिंग निकालते हैं तो स्लैब को आपको डैमेज नहीं करना है। बहुत ही ज्यादा प्रमाण में वाइब्रेशन होता है।
अब बात करते हैं अगले पॉइंट की, जो कि है मटेरियल शिफ्टिंग के रिलेटेड। अब जैसे कि आपको पता होगा, जब घर का काम चलता है ऐसे वक्त में कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी के वजह से वहां पर बहुत ज़्यादा धूल और बहुत ज़्यादा कचरा जमा हो सकता है। तो जितना पॉसिबल हो सकता है बाहर से अगर आप मटेरियल शिफ्टिंग करते हैं तो आपके घर में बहुत ज़्यादा कचरा नहीं होता है, जिससे कि थोड़ी बहुत सरदर्दी से आप बच सकते हो। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। जैसे कि आपको पता होगा, अगर आपकी ऊपरी मंजिल प्री प्लान नहीं है, ऐसे वक्त में वहां पर संक नहीं होता, यानी कि ये जो सामने वाला पोर्शन आप देख रहे हो इसे संक कहा जाता है। ये बाथरूम के वाटर प्रूफिंग के लिए प्रोवाइड किया जाता है। अब ऐसा संक नहीं होता है, ऐसे वक्त में आप जो है कभी-कभी जो है बाथरूम का वाटर प्रूफिंग नहीं करते हैं, चाहे आपके स्लैब पर संक प्रोवाइड किया गया हो या नहीं हो, पर आपको ये चीज़ जरूर ध्यान में रखनी है, जहां पर आपका बाथरूम और टॉयलेट होगा उसके नीचे आपको अच्छे से वाटर प्रूफिंग कर लेनी है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की, जो कि है प्लम्बर के रिलेटेड। आपको आपके जो प्लम्बर्स हैं उनके साथ एक बार जरूर डिस्कस कर लेना है कि आपकी वाटर लाइंस कहाँ से आएंगी, कहाँ पर आपका बाथरूम जो है वो सुटेबल होगा, जिससे कि कम से कम पाइपलाइन जो है उनका इस्तेमाल होगा और नीचे का टॉयलेट बाथरूम का जो और नीचे का स्पेस जो है वो भी ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होगा, जिससे कि आगे चल के बहुत ज़्यादा तोड़फोड़ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि आपके इनलेट हुए, आउटलेट हुए, इन सभी चीज़ों के लिए आप अपने प्लम्बर के साथ एक बार डिस्कशन जरूर कर लीजिए। अब बात करते हैं एलिवेशन के बारे में। जैसे कि आपको पता होगा, जब आप ऊपरी मंजिल बनाते हैं तो आपका घर का एक लुक आ जाता है, पर आपको उसका एलिवेशन पहले से ही कंसीडर करके रखना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि नीचे का पोर्शन अलग दिख रहा है, ऊपर का पोर्शन जो है वो अलग दिख रहा है। डिजाइन जो है वो सिमिलर होनी चाहिए ऊपर और नीचे की मंजिल की। अब अगर हम बात करते हैं कलर की, तो ये चीज़ जरूर ध्यान में रखिए कि जो इंटरनल कलर है वो ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होगा, पर जहाँ तक बात आती है आपके आउटर की कलर की, तो वहाँ पर थोड़ा बहुत कलर जो है वो खराब हो सकता है। तो ये चीज़ आपको जरूर ध्यान में रखनी है। जब भी आपके ऊपरी मंजिल का काम चलता है वहाँ पर जब भी सेंटरिंग मटेरियल लगाया जाता है तो ये चीज़ जरूर ध्यान में रखिए कि नीचे के स्लैब पे अगर लोड आता है उसके नीचे के स्लैब को भी आपको सपोर्ट प्रोवाइड करनी चाहिए या नहीं, ये आपको जरूर देख लेना है। कहीं ऐसा ना हो कि ऊपर का स्लैब का लोड जो है डायरेक्टली नीचे के स्लैब पर आए और वो स्लैब जो है वो बेंड हो जाए, तो ये चीज़ भी आपको जरूर ध्यान में रखनी है। तो ये कुछ पॉइंट है जो कि आप जरूर कंसिडर कीजिए जब भी आप ऊपरी मंजिल बनाएंगे ऐसे समय में। देखा आपने, अगर आपकी कमेंट्स आती है और जो कि इंटरेस्टिंग भी होती है, अगर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है तो उसके ऊपर वीडियो बनाने की हम जरूर कोशिश करते हैं। तो इसीलिए कमेंट करने में बिल्कुल भी मत कतराइए, आपका अपना ही चैनल है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा ही अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।